सब्सक्राइब करें कि हमारे बालों में एक अच्छा volume हो, अच्छी strength हो, हमारे बाल बहुत सादा खने हो, बहुत सारी मेरी प्यारी प्यारी audience है, जो कहती है कि हमारे बाल ज़रता नहीं है, हमारा बाल तोडता नहीं है, बाल लंबे भी है, लेकिन bounce नहीं है, bounce के लिए कैसे remedy बताने चारे हो, अग पिंहां से सुनियेगा चारों चीजों को आप ग्राइंड कर लेंगे और रात में आप इनको रग-देंगे सुबह उठने के बाद आप कम-inkम आदह लीटर पानी लेंगे इन चारों चीजों को मिला के इसका पेस्ट बना देंगे तब तक इसको पकाएंगे जब तक पानी आदा न रह जाए ठंडा होने पे आप इसको चान के बहुत अच्छे से अपने बालों में लगाएंगे सबसे ज़्यादा पिस्केल्प में लगाएंगे और कम से कम दो घंटे के लिए 40 मिनट का मास्क नहीं है यह दो घंटे का मास्क आप इसको लीविन करके छोड़ देंगे और उसके बाद किसी भी अच्छे शेंपू से अथेंटिक शेंपू से अपने बालों को राइंज ओफ करेंगे ऐसा आपको करना है हकते में एक बार यकीन मालिए कितने भी प्रोड़क्ट यूज कर करवा लिजह लेकिन अगर आपने ये मास्क उसकर लिया ना तो आपके बालों का वाल्यूम कहीं ने जाएगा अनियन आपकी जो पीयेश लेविल होता है जो रूट्स होती है उन्में जितने भी डॉट होती है उसे लिमूव करता है अलसी आपकी लेप करता है आपकी देने का काम करता है अलोविना में सबसे ज़्यादा कार्वो हाइडरेस, केलशियम, प्रोटीन, नूट्रिशन, वाइटमिस जो हमें हेयर के लिए चाहिए वो सारी चीज़े होती है और उसके बाद वाइटमिन E वाइटमिन E अपने हाप में एक रामबार उपाए है आपके बालो को या आपकी स्किन को ग्लॉसी बनाने के लिए ये जो चार चीज़ों का मैंने मास्क बताया है मैं अपनी सीरीज में बहुत छोटी छोटे टोपिक्स लेके आती हूँ मेरी वीडियो बहुत छोटी होती है वो किसलिए कि मैं जानती हूँ कि हम लोगों के पास वोमेंस के पास इतना टाइम नहीं होता कि हम 15 मिनट की पूरी वीडियो देखें और लास्ट आने तक हम उस चीज़ को छोड़ दें मेरा मोटीव है, मेरा परपस है आप लोगों तक अपनी आवास पहुंचाना जो मेरे DIY हैट्स हैं जो मैं अपनी स्किनों हेयर पर यूज करती हूँ वो आप तक पहुंचाना इससे छोट-छोटी वीडियो उसका मेरा पाइदा उठाए ये मास्क घर पर बनाए लगाए और कमेंट बैं उसमें मुझे बताएं कि आपको उससे कितना benefit हुआ कितना volume गें हुआ लेकिन एक महिने बाद महिने में चार बाद लगाने के बाद बने रहे हैं मेरे साथ मेरे पेश पर पर इस वकेश न यूट शब्सक्राइब एट एट बेल इकन